केजरीवाल की पार्टी ने मांगी रैली की इजाजत, चुनाव आयोग ने दी मां की गाली, मच गया बवाल। चुनाव आयोग पर देश के लोगों को बिल्कुल नहीं रहा भरोसा। सोशल मीडिया पर लोग इसे बता रहे मोदी आयोग। चुनाव आयोग का काम है निष्पक्ष चुनाव कराना, लेकिन विपक्षी पार्टी के नेताओं पर कार्रवाई, लेकिन भाजपा नेताओं पर कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं। इसी बीच एक बड़ी खबर आई है जिसने सबको हैरत में डाल दिया। जब aam aadmi party ने बाकायदा रैली की इजाजत मांगी तो इसके जवाब में चिट्ठी में मां की गाली दी गई। इसके सबूत भी हैं, ये सच भी है। कुछ अधिकारियों को सस्पेंड भी किया गया, लेकिन इस खबर के पीछे की पूरी कहानी क्या है आपको बताएंगे। उससे पहले गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। पूरा मामला क्या है? आचार संहिता लगने के बाद किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को रैली करने के लिए चुनाव आयोग से इजाजत लेनी पड़ती है। ऐसा ही कैथल में aam aadmi party ने किया, लेकिन चुनाव आयोग ने रैली करने से मना कर दिया, आवेदन को रिजेक्ट कर दिया, साथ ही साथ मां की गाली भी दे दी। जबकि इसके लिए चुनाव आयोग के कर्मचारियों को काफी ट्रेनिंग दी गई थी, फिर भी इतनी बड़ी भूल कैसे हो गई? मां की गाली कैसे दी गई? इतनी बड़ी गलती होने के बाद भी जिम्मेदार कर्मचारियों को सरकार क्यों बचा रही? एसडीएम ने उन जिम्मेदार कर्मचारियों को सस्पेंड किया तो राज्यपाल ने एसडीएम को ही सस्पेंड क्यों कर दिया? aam aadmi party के कार्यकर्ता द्वारा दिए गए आवेदन को रिजेक्ट करने के साथ ही पार्टी के लिए जवाब में विवादित बातें लिखी गई थी। इस मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर पूरे देश में सियासी पारा चढ़ा हुआ है। इस बीच चुनाव आयोग की वेबसाइट हैक होने का मामला सामने आया, जिसके चलते एसडीएम ने 5 कर्मचारियों को सस्पेंड कर दिया, जिसके बाद राज्यपाल ने एसडीएम को ही सस्पेंड कर दिया। यह मामला हरियाणा के कैथल जिले का है, जहां के एसडीएम ब्रह्मा प्रकाश गवर्नर के आदेश को सस्पेंड करते हुए सभी सस्पेंड अधिकारियों की पुनः बहाली कर दी है। जिम्मेदार अधिकारियों को क्यों बचा रही भाजपा? जब एसडीएम ने जिम्मेदार कर्मचारियों पर कार्रवाई कर सस्पेंड कर दिया तो फिर राज्यपाल के द्वारा एसडीएम को ही सस्पेंड क्यों किया गया? इसको लेकर भी कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। कैथल एसडीएम को सस्पेंड करने के बाद हरियाणा पुलिस इस केस की जांच कर रही है। वेबसाइट हैकिंग को लेकर एआरओ ब्रह्मा प्रकाश ने कहा था, इस मामले में उन्होंने तुरंत एक्शन लिया और जिम्मेदार 5 कर्मचारियों को सस्पेंड कर दिया था। बताया था अज्ञात अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए पुलिस को पत्र लिखा है। फिलहाल इस पूरे मामले की जांच की जा रही है। एआरओ एक्शन लेने की बात कर रहे थे, लेकिन आज राज्यपाल ने उनके ही खिलाफ बड़ा एक्शन लेते हुए सस्पेंड कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटने के बाद चुनाव आयोग पर नहीं रहा भरोसा। चुनाव आयोग पर अब देश के लोगों को भरोसा बिल्कुल नहीं रहा। सोशल मीडिया पर लोग इसे बता रहे मोदी आयोग। शक और तब गहरा हुआ जब मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था चुनाव आयुक्त की नियुक्ति एक कमेटी करेगी जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी शामिल होंगे, लेकिन मोदी सरकार ने नया कानून बनाकर उसे फैसले को पलट दिया था और चीफ जस्टिस को कमेटी से बाहर कर दिया ताकि मोदी सरकार अपने मन मुताबिक चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कर सके। विपक्षी पार्टी के नेताओं को चुनाव आयोग तुरंत नोटिस भेजती है, लेकिन एनडीए के या किसी बीजेपी के नेता पर कार्रवाई करने की जहमत नहीं उठा पाती।